Hello and welcome you all, मैं हूं Dhananjay. जिस तरीके से किसी भी बिजनेसमैन का बिजनेस अगर डाउन होता है तो वो परेशान हो जाते हैं और उनके पास वजह भी होते हैं परेशान होने का। अगर इसी चीज़ को हम किसी भी पॉलिटिशियन के पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे तो हमें समझ में आता है कि उनका इंपॉर्टेंस तभी तक रहता है जब तक उनके पास पावर होता है, पोजीशन होता है। अगर हम स्पेसिफिकली बात करें भारत और कनाडा के बीच में बढ़ते हुए डिप्लोमेटिक क्राइसिस के बारे में, तो यहाँ पे भी आपको समझ में आएगा कि बीते कुछ सालों से जस्टिन Trudeau की जो लोकप्रियता है वो काफी घटी है। तो बहुत हद तक हम कह सकते हैं कि फिलहाल जस्टिन Trudeau एक डेस्परेट मोड में है, जहां पे ये किसी भी तरीके से अपनी जो खोई हुई लोकप्रियता है उसको वो रिगेन करना चाहते हैं और इस चीज के लिए वो भारत और कनाडा के बीच में जो डिप्लोमेटिक रिलेशन था उसको भी वो दांव पे लगा दिए। और साथ में 25 सीट्स जीतने वाली NDP ऑलमोस्ट हम कह ले कि जस्टिन Trudeau के लिबरल पार्टी को अपने इशारे पे नचा रहे हैं। इस वीडियो में हम जानेंगे कि आखिर में जस्टिन Trudeau की वो क्या पॉलिटिकल कंपल्शन है जिसके कारण वो भारत और कनाडा के बीच में डिप्लोमेटिक रिलेशंस को भी वो दांव पे लगा दिए। जैसा कि भारत में लोकसभा है, वैसे ही कनाडा में हाउस ऑफ कॉमन्स है, जहां पे टोटल है 338 सीट्स। सरकार बनाने के लिए आपके पास कम से कम चाहिए 170 सीट्स। अगर हम बात करें जस्टिन Trudeau के पॉलिटिकल पार्टी का, तो इसका नाम है लिबरल पार्टी और इनके पास है टोटल 157 सीट्स। अब यहाँ पे एक बहुत ही बड़ा इंपॉर्टेंट रोल आता है NDP का। NDP का फुल फॉर्म है New Democratic Party और NDP को लीड करता है jagmeetsingh। jagmeetsingh कौन है? तो jagmeetsingh वही आदमी है जो बढ़ चढ़कर एंटी इंडिया एक्टिविटीज में वो कनाडा में रह के पार्टिसिपेट करता है और पॉसिबली यूएस हो गया, ऑस्ट्रेलिया हो गया, इन सब जगह पे भी वो उन सब ग्रुप्स को सपोर्ट करता है जो किसी भी तरीके से एंटी इंडिया एक्टिविटीज में इन्वॉल्व रहते हैं। और जहां तक बात किया जाए तो NDP के पास टोटल हो जाते हैं 25 सीट्स। अगर आप इन दोनों नंबर्स को मिलाएंगे तो कंफर्टेबली 170 से ये ऊपर हो जाता है। इसका मतलब जस्टिन Trudeau की जो पॉलिटिकल पार्टी है ये सत्ता में रह सकते हैं। तो जैसा कि नॉर्मली भारत में भी देखने को मिलता है कि अगर किसी भी तरीके से कोई मेन पॉलिटिकल पार्टी अगर उनके पास एक सफिशिएंट नंबर नहीं है और कोई एक छोटी मोटी दल उनको अगर दो चार सीट्स देके अगर उनको सरकार में वो बनाते हैं, तो उस छोटे मोटे जो पॉलिटिकल पार्टी है या उस पॉलिटिकल पार्टी के जो लीडर्स वगैरह हैं वो अपने आप को काफ़ी एक बहुत बड़ा मतलब सूरमा टाइप का समझते हैं। तो एग्जैक्टली कुछ ऐसा ही हालचाल है आपके NDP का और खास करके jagmeetsingh का। और क्योंकि जस्टिन Trudeau एक पॉलिटिशियन है तो ये किसी भी तरीके से अपने आप को पॉलिटिक्स से दूर नहीं रख सकते हैं। साल 2015 के नवंबर के महीने में ये कनाडा के प्राइम मिनिस्टर बनते हैं और अगले साल यानी कि साल 2025 के अक्टूबर के महीने में कनाडा में चुनाव है। तो जैसे जैसे चुनाव नजदीक आ रहा वैसे वैसे जो New Democratic Party के जो तेवर हैं वो काफी बदलते जा रहे हैं। तो क्योंकि इनके तेवर काफी बदलते जा रहे हैं, यानी कि वो लिबरल पार्टी से अलग रह के उनकी बयान आ रही है। तो यहाँ पे जो एक बहुत ही बड़ा वोट बैंक है कनाडा में, वो एक सिख वोट बैंक है जो कि बहुत हद तक हम कह लें कि लिबरल पार्टी को वो वोट करते हैं। तो किसी भी तरीके से जस्टिन Trudeau ये कोशिश कर रहे हैं कि उस मुद्दे को टच किया जाए जिस मुद्दे से उनको खुश किया जाए, और उसी प्रोसेस में आपको देखने को मिलेगा कि जस्टिन Trudeau भारत के साथ अपने पॉलिटिकल रिलेशन को ऑलमोस्ट खराब कर चुके हैं। क्योंकि जस्टिन Trudeau ऑलमोस्ट नौ सालों से प्राइम मिनिस्टर हैं, तो अगर किसी भी तरीके से अगर कोई भी आदमी नौ सालों से अगर वो प्राइम मिनिस्टर रहता है और उस देश में अगर कॉस्ट ऑफ लिविंग बढ़ जाए या किसी भी तरीके से जो एक नॉर्मल सर्वाइवल के लिए जो एक बेसिक नीड्स होता है, अगर लोगों को उसके लिए अधिक पे करना पड़े और किसी भी तरीके से अगर इनकम है वो सीमित हो जाए, तो आपके पास बहुत स्पेस नहीं बचता है जहां पे आप किसी भी तरीके से अपने सिवा या अपने पॉलिटिकल पार्टी के सिवा किसी और को आप ब्लेम करें। जैसा कि भारत में भी हमें देखने को मिलता है कि बहुत सारे अलग-अलग न्यूज़ एजेंसीज प्री पोल या पोस्ट पोल करते हैं या वो देश का जो मूड है उसको जानने का प्रयास करते हैं। तो कुछ इसी तरीके से canada में भी होता है, जहां पे जहां पे as per one poll tracker इनकी जो पॉपुलैरिटी है वो 63 परसेंट से लेकर सीधे डिक्लाइन करती है 28 परसेंट। ये डिक्लाइन अपने आप में काफी एक मैसिव हो जाता है। और बाय the way, जैसे कि भारत के जो मीडिया है इनका बीते कुछ सालों में जो इनका ट्रस्ट है वो काफी कम हुआ है, लेकिन इसके कंपैरिजन में अगर आप वेस्टर्न मीडियाज को देखेंगे, खास करके canada, यूएस, तो यहाँ के जो मीडियाज है वो फिर भी एक हद तक उन पे आप भरोसा कर सकते हैं। इसी बीच क्या होता है कि सितंबर के महीने में लिबरल पार्टी की जो मेन ऑपोजिशन पार्टी है यानी कि Conservative Party, वो canada के पार्लियामेंट में एक नो कॉन्फिडेंस मोशन लेके आते हैं। यहाँ पे एक बात मैं बताना चाहूंगा, क्योंकि जस्टिन Trudeau की पॉपुलैरिटी घटती हुई जा रही और इनका जो मेन सपोर्टर है यानी कि NDP पार्टी, इनके भी जो तेवर है वो काफी बदले बदले हैं। तो इस सिचुएशन पे या इस टाइम पीरियड में जब किसी के खिलाफ नो कॉन्फिडेंस मोशन लाया जाता है तो उस पॉलिटिकल पार्टी के जो मेन लीडर होते हैं वो काफी ज्यादा असहज महसूस करते हैं, यानी कि वो काफी अनकंफर्टेबल हो जाते हैं। एग्जैक्टली हमें कुछ यही देखने को मिल रहा है जस्टिन Trudeau के साथ। सो अगर फिलहाल अगर आप जस्टिन Trudeau की मनोदशा अगर आप समझेंगे तो इनको सच में समझ में नहीं आ रहा कि किस तरीके से ये अपनी जो खोई हुई पॉपुलैरिटी है उसको ये दोबारा से रीगेन करें। क्योंकि सितंबर के महीने में हाउस ऑफ कॉमन यानी कि रफली आप इसको लोकसभा समझ लें, वहां पे नो कॉन्फिडेंस मोशन लाया जाता है, जिस नो कॉन्फिडेंस मोशन में इनकी सरकार तो नहीं गिरती है, लेकिन लेकिन इनको पॉलिटिकल तरीके से परेशान जरूर किया जाता है। और लगे हाथ अक्टूबर के महीने में भी इनके खिलाफ दूसरी बार नो कॉन्फिडेंस मोशन लाया जाता है। तो एक बार आप अपने आप को जस्टिन Trudeau की जगह पर रह के देखें, जहां पे ऑलमोस्ट आपकी सरकार के खिलाफ हर महीने नो कॉन्फिडेंस मोशन लाया जा रहा, और इस बीच जो NDP है उनके तेवर भी काफी बदल गए हैं। तो ऑलमोस्ट आप ये कह लें कि इनको सच में समझ में नहीं आ रहा कि एग्जैक्टली ये क्या करे और कैसे करें, क्योंकि ये नौ सालों से प्राइम मिनिस्टर हैं, तो इसीलिए जनता के बीच में इनके खिलाफ जो गुस्सा है वो काफी बढ़ता हुआ जा रहा। और इस दौरान क्या होता है कि जो ऑपोजिशन पार्टीज होते हैं वो कुछ भी कहते हैं तो वो चीज़ जनता को काफ़ी अच्छा लगता है। ये चीज़ को हम भारत में भी देख सकते हैं कि अगर कोई भी पॉलिटिकल पार्टी बहुत दिनों से अगर सत्ता में है तो जो अपोजिशन वाले होते हैं तो उनकी हर बातें हमें काफ़ी अच्छी लगती है। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफ़ी चाहूँगा। मैं चाहूँगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you, take care, goodbye.